आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन मलाई बोटी बार्बी क्यू करेंगे तो इसके लिए जो चीजें हमने ले लिया है बोनलेस आदा किलो हाफ कीची और इसके साथ हमने ले लिये हैं यह हमारे पास लेमन है लिम्मू दो अदर यह लसन अदर का पेस्ट है एक टी स्पून यह पेस्ट है यह भी एक टी स्पून है यह नार्मल नमक सॉल्ट जो होता है यह है यह भी टी स्पून है और यह चाइना सॉल्ट जीनो मोतो यह भी मापस एक टी स्पून है और ब्लैक पेपर भी हम एक टी स्पून लेंगे काली मिर्ची और यह मापस वाइट पेपर है अब हमारे पास है, आइल हम वन टेबल स्पोनिस में यूज़ करेंगे, यह हमारे इंग्रीडियंट है, अभी हमने चिकन के अंदर यह सारी चीजें डाल देनी है, मसाले लेमन का जूस निकाल के हम डालेंगे, और क्रीम हम डाल देंगे, तो इसकी हम सारी मेरिनेशन करेंगे, पिर हमने आदे खंटे के लिए कम जब और जाद से जाद एक गंटे के लिए इसको रखेंगे, तो उसके बाद हम इसका बार्बी क्यू करेंगे, हमने बाखी मसाले डाल दी है, और पहले बताना भूल गी थी, ऑल भी हम मेरिनेशन में ही इसके डालेंगे, वन टेबल अधे गंटे के लिए या आप जादा जादा गर एक गंटे के लिए रख दें तो जादा अच्छा रजल्ट इसका विलेगा, हम इसको एक गंटे के लिए फ्रिज में रख रहे हैं, उसके बाद हम इसका बार भी कू करेंगे, हमने मलाई बूटी का जो मटीरियल तियार करक यह हैं, जादा था जादा इसको मेरिनेट करके इसको भी हमने आधे गंटे के लिए फ्रिज में हमने रख आ है, आप चाहें तो एक गंटे के लिए रख लेए बेस्ट रजल्ट के लिए, तो अब आम इसको सीखों पे लगा रही हैं, यह हमने एक पीस उठाया और इस तरह इसी तरह हमने बाकी सारी सीखों पे भी लगा लेना है, एक सीख पे हम four piece लगाएंगे, यह हमारी एक सीख तयार हो गई है, इसी तरह हम one by one बाकी भी सीखों पे लगा लेंगे और फिर हम इसको बार भी क्यूं इसका अमल करेंगे बाकी अगला procedure, यह हमने जो मलाई बोटी के लिए बनाया था, सीखों पे हमने लगाई थी, वो हमने इदर रख दी है, हंगीती के उपर, कोईला हमारा जला हुआ है, पहले से हमने जला लिया है, तो यह, अब हम साइडें चेंज करके तो इसको पकाते रहेंगे, यह आप देख रहे हैं, सीखें हमारी गुक हो रही है, और इन पे बहुत अच्छा सा लाइप गूल्डन कलर आ गया है, लेकिन इसको साथ साथ ही हम, इसकी साइडें चेंज करते रहे हैं, थोड़ी थोड़ी देर के बाद यह इस तरह जैसे आप देख रहें हैं, ताकर साइडें चेंज करने का मकसद है कि यह सारी चारों साइड मलाई बूटी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी और दूसरा जो इसका ड्रॉप छुटे छुटे गिरते हैं नीचे इसके उपर कोईले के उपर ओयल के तो उससे यह जो धुआ उठ रहा है इसमें बहुत अच्छा सा एक स्मोकी फ्लेवर इस दुएं से आता है बार्बीक्यू में तो यह इसका मलाई बूटी का मज़ा और दुबाला कर देता है इस वज़ा से उई लगाया जाता है यह देख धेश हैं आप बार बार साइड़ हम चेंज कर रहे हैं ताके सारी जाने अस तुए को यह इस तरह करके ऑईल लगाने के बाद भी सारी साइडें हमने चेंज की हैं यह बस हमारी मलाई बुटी तकरीबन तयार होने को है यह हमने अभी उतार के आपको दिखा रहे हैं इसको एक पूरी सीख को हम उतारेंगे एक एक पीस करके चार चार पीस हमने लगाए थे तो यह हमने उतार लिया है यह आप देख रहे हैं कि उतारा भी असानी से जा रही है और इसका कलर इतना अच्छा आ गया है खुश्बू भी मज़े की आ रही है इसकी यह देखें आप अंदर से भी बहुत अच्छी सी कूको गई है यह यह तैयार है हमारी मज़ेदार चिकन मलाई बुटी जो के हमने पूरा प्रोसीजर पहले दिखाया है अब हमने इसको बार्बी क्यू करके तो यह फाइनल डिश आउट किया है आप इसको गार्निश कर सकते हैं किसी भी चीज के साथ और इसको दही वाली चतनी के साथ आप तो यह बहुत ही मज़ा करती है या जैसे आप मुनासब समझे वैसे आप खा सकते हैं हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत बूलिएगा और हमें दौाओं में याद रखिएगा अला हाफिज